सब्सक्राइब कीजिए techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno Vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली Realme वालों ने अपने Realme 9 5G के अंदर Realme UI 4.0 based on Android 13 का ओपन बीटा फॉर्म जो है रिलीज किया था और जिन जिन यूजर ने ये फॉर्म फिल किए और जिसका फॉर्म अप्रूव हुआ उसको यहाँ पर अपडेट देखने को मिल चुका है। और इस अपडेट को मैंने भी अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट कर लिया है और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर फीचर्स और बग्स वगैरह के बारे में जानने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर ऊपर के साइड में आपको बीटा वर्जन देखने को मिलता है और नीचे आपको Realme 9 5G का मॉडल नंबर RMX double three double eight देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको F.02 का न्यू अपडेट देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है, जो यूजर ऑलरेडी Realme UI 4.0 में है उसको 397.58 MB का मिलता है और जिन यूजर को फर्स्ट टाइम Realme UI 4.0 का अपडेट देखने को मिला उसको पाँच जी बी के आसपास का ये अपडेट देखने को मिलता है। और ये आपको Realme UI 4.0 के अपडेट के साथ बीटा वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 13 देखने को मिलता है और फिफ्थ जनवरी 2023 के साथ latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको यहाँ पर और भी बेटर तरीके से ऑप्टिमाइज और इम्प्रूव कर दिया है, जिससे कि जो system speed, stability, battery life और ऐप्स एक्सपीरियंस वगैरह जो है काफी अच्छे तरीके से देखने को मिलता है। और साथ ही कोई कोई यूजर को बीच बीच में लेगिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों वाईफाई कनेक्टिविटी या कनेक्शन के अंदर। यहाँ पर दोस्तों कोई कोई यूजर को वाईफाई का जो कनेक्शन है वो प्रॉपरली मिल नहीं रहा है। अगर आप वाईफाई कनेक्ट करते हैं तो वो प्रॉपरली कनेक्ट नहीं होता है और अगर कनेक्ट हो जाता है तो वो बीच बीच में ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम दोस्तों देखने को मिल रहा था, तो उसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको वाईफाई का बेटर कनेक्शन देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों 5G connection का। यहाँ पर दोस्तों इस अपडेट के बाद कोई कोई यूजर को यहाँ पर 5G का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। अगर आप जाते हैं फोन के सेटिंग में और मोबाइल नेटवर्क के अंदर यहाँ पर मोर सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पर 5G network का या 5G का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। जबकि दोस्तों ये फोन जो है 5G है, लेकिन फिर भी यहाँ पर 5G का कोई भी फीचर्स या फंक्शन देखने को नहीं मिलता है। ये प्रॉब्लम दोस्तों किसी किसी यूजर को ही है, सभी यूजर को नहीं है। इसी के साथ दोस्तों किसी किसी यूजर को यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क कनेक्शन का प्रॉब्लम होता था, बार बार अप डाउन अप डाउन होता रहता था नेटवर्क जो है, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर नेटवर्क कनेक्शन देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों ऐप्स के अंदर। अगर दोस्तों आप वीडियो ऐप्स में वीडियो वगैरह देखते हैं तो उस टाइम पर अगर आप स्वाइप करते हैं या फिर स्वाइप के साथ वॉल्यूम अप डाउन वगैरह करते हैं तो उस टाइम पर आपको क्रैशिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है वीडियो ऐप्स से वीडियो वगैरह या मूवी वगैरह देखने में। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों वॉल्यूम स्लाइडर में या फिर साइलेंट मोड में। यहाँ पर दोस्तों अगर आपका फोन साइलेंट मोड में रहता है तो उस टाइम पर कभी-कभी वॉल्यूम स्लाइडर या वॉल्यूम बटन जो है प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाता था, जिसकी वजह से वॉल्यूम अप या डाउन करने में प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप फोन को साइलेंट करो या फिर वॉल्यूम अप डाउन करो तो आपको यहाँ पर कुछ भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो अगर दोस्तों आप चार्जिंग में लगाते हैं तो उस टाइम पर आपको प्रॉपरली चार्जिंग देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप चार्जिंग से उसको अनपिन कर देते हैं या निकाल देते हैं तो उस टाइम पर भी आपको मैसेज शो होता है कि आपका फोन जो है चार्जिंग में कनेक्ट है। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको चार्जिंग करने के टाइम पर बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों कैमरा के अंदर। अगर दोस्तों आप कैमरा यूज करते हैं फोटो वगैरह लेने के टाइम पर आपको लोकेशन का जो वाटर मार्क है वो शो नहीं होता था, तो इस फीचर्स को यहाँ पर ऐड कर दिया है। अभी दोस्तों आप सेटिंग में जाते हैं और वाटर मार्क से लोकेशन वाला फीचर्स को ऑन करते हैं तो आप जैसे ही फोटो लेते हैं तो आपको वाटर मार्क में वहां पर लोकेशन और स्टेट का वाटर मार्क देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों नोटिफिकेशन पैनल में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपका जो नोटिफिकेशन पैनल है जिसमें जो दो बड़ा टोगल्स रहता है वो थोड़ा और भी बड़ा देखने को मिलता है। पहले दोस्तों वो थोड़ा छोटा देखने को मिलता था, लेकिन इस अपडेट के साथ पहले से थोड़ा हल्का बड़ा देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों आइकन स्टाइल में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों जो आपको डिफॉल्ट वाला आइकन स्टाइल देखने को मिलता था उसमें इस अपडेट के साथ एक्वामार्फिक नाम जो है चेंज कर दिया है। पहले डिफॉल्ट रहता था, अब उसमें एक्वामार्फिक नेम जो है ऐड कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों आइकन पैक्स में। यहाँ पर दोस्तों रियलमी ने अपना न्यू आइकन पैक्स ऐड कर दिया है। आई I mean mean, जो आइकन्स देखने को मिलता है उसमें आपको टेक्सचर स्टाइल में हल्का हल्का टेक्सचर के रूप में आइकन्स के ऊपर देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर टेक्सचर देखने को मिल जाता है, जैसे कॉन्टेक्ट में मैसेज वगैरह या फाइल मैनेजर वगैरह में आपको टेक्सचर टाइप का आइकन्स में देखने को मिलता है। आप यहाँ पर बारीकी से देखेंगे तो देख सकते हैं। वैसे भी दोस्तों कैमरा में ये शायद ही दिखाई दे रहा होगा, लेकिन यहाँ पर आपको टेक्सचर में आइकन्स वगैरह देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर home screen and lock screen के अंदर swipe down on home screen में। यहाँ पर दोस्तों ट्रायल वर्जन के अपडेट के बाद किसी किसी यूजर को सेल्फ ऑप्शन देखने को नहीं मिलता था, लेकिन दोस्तों इस अपडेट के बाद आपको सेल्फ ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे ही आप सेल्फ ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और होम स्क्रीन को आप नीचे की साइड स्वाइप डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पर सेल्फ ऑप्शन या सेल्फ फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आपको बड़े-बड़े टोगल्स के साथ न्यू फीचर्स देखने को मिलता है। तो आपको फाइनली इस अपडेट के बाद सेल्फ फीचर्स देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों ऑटो ब्राइटनेस का। यहाँ पर दोस्तों जो ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शन है उसको अगर आप अनचेक करते हैं, आई मीन ऑफ रखते हैं ऑटो ब्राइटनेस को, तो भी कुछ कुछ सिचुएशन में या किसी किसी टाइम पर ऑटो ब्राइटनेस जो है ज्यादा और कम हो जाता है। ऑटोमेटिक वाला ऑफ रहता है उसके बाद भी। यहाँ पर देखेंगे जैसे ही ऑफ रखते हैं और किसी फंक्शन या फीचर्स वगैरह को या किसी भी इमेज वगैरह को ओपन करते हैं तो उस टाइम पर जो ब्राइटनेस का बार है वो ऑटोमेटिक चलता रहता है। आई मीन ब्राइटनेस ज्यादा हो जाता है, ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम दोस्तों ट्रायल वर्जन से देखने को मिल रहा है, फिर भी ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुआ है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड एप्स के अंदर रिकवर सिस्टम एप्स में। यहाँ पर दोस्तों ये फीचर्स पहले भी था, लेकिन इस फीचर्स के अंदर अगर आप सिस्टम एप्स को अनइंस्टॉल कर देते थे तो अनइंस्टॉल करने के बाद भी इस फीचर्स में एप्स का लिस्ट शो नहीं होता था, आई मीन ब्लैंक देखने को मिलता था। तो इसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। अब दोस्तों अगर आप किसी भी सिस्टम एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देते हैं तो आपको यहाँ पर उसका लिस्ट देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप उसको फिर से इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप यहाँ से रिकवर सिस्टम एप्स से इंस्टॉल भी कर सकते हैं। पहले शो नहीं होता था, लेकिन अब देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों स्मार्ट विजिट्स के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आप जैसे ही होम स्क्रीन को पिंच करते हैं और ऊपर की साइड प्लस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको स्मार्ट विजिट्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। लेकिन अभी दोस्तों आपको कुछ न्यू डिजाइन देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर पहले सेल्फ विजिट से ही केवल शो होता था, अभी दोस्तों यहाँ पर हाईलाइट्स का और नोट्स वगैरह, फेवरेट कॉन्टेक्ट वगैरह का न्यू टोगल्स या फिर न्यू लेआउट देखने को मिलता है, जो कि पहले देखने को नहीं मिलता था। तो ये एक न्यू चेंजेस स्मार्ट विजिट्स के अंदर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंजेस की तो वो आपको मिलता है दोस्तों एनिमेशन में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको जैसे ही फोल्डर ओपन करते हैं या क्लोज करते हैं तो इसका एनिमेशन भी आपको चेंज देखने को मिलता है, फ्लैश के रूप में देखने को मिलता है। तो ये काफी कूल लुक देखने को मिलता है दोस्तों, ये पहले से काफी बेटर देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो पहले trial version early access update में काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम होता था, साथ ही हीटिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको यहाँ पर रिड्यूस करके बेटर किया है। हालांकि दोस्तों अभी भी बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम है, लेकिन यहाँ पर पहले से बेटर देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों इसका जो हीटिंग इशू है वो भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको बेटर चार्जिंग स्पीड देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। चार्जिंग करने के टाइम पर आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर जो गेम परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर देखने को मिलता है। पहले जो गेम में लेगिंग इशू, जीटर इशू और बीच बीच में फ्रेम ड्रॉप इशू वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर रिड्यूस करके और भी बेटर किया है, जिससे कि अब आप गेम वगैरह खेलते हैं तो आपको बेटर गेम प्ले देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अभी भी आपको बीच बीच में जीटर इशू देखने को मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर पहले से बेटर देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको थोड़ा ज्यादा हीटिंग इशू देखने को मिलता है।
तो ये रहा इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो कौन-कौन से बग्स देखने को मिलता है, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।